तो मैंने वीडियो तो पहले सुबह से बनाया था और आप लोगों को जो पत्र जारी हुआ था, जो सूचना आई थी, उसमें भी स्पष्ट लिखा हुआ था कि केवल चयनित अभ्यर्थियों को ही काउंसलिंग करना है। क्योंकि सभी लोगों का प्रश्न था कि काउंसलिंग में जो वेटिंग वाले हैं वो भी काउंसलिंग कर पाएंगे, क्या प्रोफाइल बना पाएंगे। तो अभी जैसे ही सुबह से काउंसलिंग स्टार्ट हुई तो उसमें स्पष्ट था कि कोई भी बिना मेरिट सूची वाला और काउंसलिंग नहीं कर पाएगा। देखिए यहाँ पर एम पी टी आर सी की साइट पर मैं गया और यहाँ पर लोक शिक्षण संचालनालय के उसमें जा कर के और उच्च माध्यमिक शिक्षक पर गया। उच्च माध्यमिक शिक्षक में यहाँ पर सीधे सीधे आप लोग कैंडिडेट लॉगिन पे जाएं। कैंडिडेट लॉगिन पर जा कर के आपको यहाँ सेलेक्ट करना है उच्च माध्यमिक शिक्षक, यहाँ रोल नंबर डालना है, जो भी आपका रोल नंबर हो वो डालें। यहाँ पासवर्ड जिसका बन गया हो वो डाल सकता है, लेकिन अपन को तो साइन अप करना है, तो यहाँ से आप साइन अप करें। जैसे ही आप साइन अप करते हैं यहाँ पर आपको वही सिलेक्ट करना है उच्च माध्यमिक शिक्षक, यहाँ रोल नंबर डालना है। रोल नंबर डालने के बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है। जैसे ही आप लोग इतना ये सब फिल करेंगे, फिल करने के बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर पर क्लिक करना है और ये सेवन प्लस वन यहाँ आंसर में लिखना है। जैसे ही यदि आपका रजिस्ट्रेशन, जो कि आपका यदि सूची में नाम है, चयनित सूची में नाम है, तो तो आपका सीधा रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। मोबाइल पर ओटीपी के लिए ऑप्शन आ जाएगा, मतलब कि वो मोबाइल पर ओटीपी देना है, पासवर्ड वगैरह बनाना है, वो ऑप्शन खुल जाएंगे। लेकिन आप जैसे ही यदि आप वेटिंग में हैं तो डायरेक्ट रिजल्ट नॉट फाउंड का ऑप्शन आता है। जैसे देख, जैसे कि मेरे भाई का यहाँ पर था तो मैंने पूरी डिटेल उसकी यहाँ फिल की थी और सीधे सीधे ये लिखा हुआ आ गया है कि डिटेल डिटेल्स नॉट फाउंड, मतलब कि आप उस, उस सूची में हैं ही नहीं। तो इसलिए इससे स्पष्ट है कि किसी को भी जो वेटिंग वाले हैं ना तो वो प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं और ना ही आगे कोई प्रक्रिया में अब रह सकते हैं। इनके लिए अलग से जो कि अभी ये काउंसलिंग हो रही है, तो जो अगली काउंसलिंग रहेगी उस काउंसलिंग में वेटिंग वालों के लिए भी मौका दिया जाएगा, अलग से फिर से सूची जारी होगी। और फिलहाल में अभी इतनी ही जानकारी है कि आप लोगों को जो वेटिंग वाले हैं उन लोगों के लिए कुछ भी नहीं करना है, आपको काउंसलिंग नहीं करना है। डायरेक्ट उसमें आदेश में भी लिखा हुआ था, चूँकि आप लोगों ने आदेश देखा होगा, मैंने तो देखा था, उसमें पढ़ा भी था, उसमें स्पष्ट लिखा हुआ था कि जो चयनित अभ्यर्थी हैं, केवल चयनित अभ्यर्थियों के लिए ही ये प्रक्रिया करना है। देखिए अभ्यर्थियों के लिए जो ये सूचना है मैं यहाँ फिर से डाउनलोड कर देता हूँ, यहाँ ओपन करके और डायरेक्ट उस ऑप्शन को बता देता हूँ। चूँकि मैं ये वीडियो पहले सुबह बना चुका था, लेकिन अपलोड इसलिए नहीं किया कि कोई चूक हो जाए तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लगती है। देखिए ये लिखा है समस्त चयनित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है। देखिए चयनित अभ्यर्थियों को ही स्पष्ट रूप से यहाँ पर लिख दिया था, तो आपका डाउट क्लियर है। अ, किसी भी प्रकार की चिंता ना करें, आगे जो भी अपडेट रहेगा वो आप लोगों को दे दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे अगली और जो भी वीडियो रहे वो आप लोगों के पास पहुँचे।